Hello and welcome to the chemistry class once again. आज हम पढ़ते हैं alcohols के रिएक्शन में एस्टेरिफिकेशन। एस्टेरिफिकेशन में भी आर ओ एच के oxygen hydrogen bond, O H bond का क्लीवेज या ओ एच बॉन्ड का टूटना होता है। एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन जो है वो एक alcohols का एक अभिलाक्षणिक रिएक्शन है। It is a characteristic reaction of alcohols, अभिलाक्षणिक अभिक्रिया। Alcohols react with carboxylic acids in esterification. Esterification अभिक्रिया में alcohols जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं और एस्टर्स प्रदान करते हैं। Esterification is acid catalysed reaction और एसिड कैटलाइज्ड प्रोडक्ट प्रोसेस। एस्टेरिफिकेशन अभिक्रिया अम्ल द्वारा उत्प्रेरित प्रक्रिया है या रिएक्शन है। ओवरऑल रिएक्शन आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि अल्कोहल ये कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ इसने रिएक्शन किया in the presence of acid catalyst और हीट और दिया एस्टर, एस्टर एंड वाटर। ये जो वाटर है ये वापस इसको हाइड्रोलाइज करके अल्कोहल और एसिड में चेंज कर सकता है। इसलिए जैसे ही एस्टर बनता है उसको डिस्टिल आउट या आसवन करके रिएक्शन मिक्सचर में से निकाल लिया जाता है। इस एस्टर का नामकरण कैसे हो, देखिए। सबसे पहले इस एल्काइल ग्रुप का जो अल्कोहल से मिला है उसका नाम लिखा जाएगा एल्काइल, और एल्केनोइड यानी जो हिस्सा कार्बोक्सिलिक एसिड से आया है उसका नाम लिखा जाएगा इधर। तो यहाँ यहाँ अगर मिथाइल है यानी हमने मिथेनॉल लिया है और यहाँ पर हमने इथेनॉइक एसिड लिया है यानी C H three C O O H, तो इसका नाम होगा मिथाइल इथेनॉएट। तो इस तरह से नेमिंग इसका करेंगे। आइए देखते हैं इसका mechanism किस तरह से होता है। mechanism में स्टेप वन में प्रोटोनेशन ऑफ कार्बोनाइल ऑक्सीजन, ये जो कार्बोनाइल ऑक्सीजन है एसिड का, कार्बोक्सिलिक एसिड का, उसका एसिड के द्वारा, मिनरल एसिड के द्वारा प्रोटोनेशन होता है। आप ये कह सकते हैं कि ये भी एसिड है तो इसका प्रोटोनेशन क्यों होगा। देखिए ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, ऑर्गेनिक एसिड है, और ऑर्गेनिक एसिड की एसिडिटी जो मिनरल एसिड्स होते हैं, इनऑर्गेनिक एसिड्स होते हैं, उनसे कम एसिडिटी इनकी होती है। इसलिए जब मिनरल एसिड को इसके पास रिएक्शन के लिए लाया जाएगा तो इसका जो कार्बोनाइल ऑक्सीजन है उसका प्रोटोनेशन इस प्रकार से होगा। ये जो प्रोटोनेटेड कैटायन मिला है उसका ये एक, दो और ये तीन, ये रेजोनेटिंग फॉर्म्स हैं। ये देखिए ओ एच ऑक्सीजन के ऊपर प्लस और ये पाई इलेक्ट्रॉन्स अगर ऑक्सीजन ने अपने ओर ले लिए तो फिर ये हो जाएगा ओ एच और कार्बन के ऊपर आ जाएगा प्लस चार्ज, क्योंकि कार्बन पर अब हो गए तीन बॉन्ड्स। ये अपने लोन पेयर इस कार्बन ऑक्सीजन के बीच में देगा तो सी डबल बॉन्ड ओ हो जाएगा, ऑक्सीजन के ऊपर आ जाएगा प्लस चार्ज, क्योंकि अब इस ऑक्सीजन के, के जो हैं वो तीन बॉन्ड्स हो गए। इस तरह से जो पहले स्टेप के आखिर में प्रोटोनेशन के द्वारा जो कैटायन बनता है वो रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड कैटायन होता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। अब देखते हैं कि स्टेप टू में क्या होता है। देखिए स्टेप टू में, स्टेप वन में जो आयंस बने थे वही आयंस हमने यहाँ शो किए हैं। उनमें से एक कार्बोनियम आयन था और ये एक प्रोटोनेटेड इस तरह से स्पीशीज़ था। ये दोनों आपस में रेजोनेंस हाइब्रिड हैं। अब आप देखिए कि स्टेप टू में nucleophilic attack of R O H oxygen, alcoholic oxygen का न्यूक्लियोफिलिक अटैक इस कार्बन पर होता है। ये जो कार्बोनियम आयन मिला है रेजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर है प्रोटोनेटेड कार्बोक्सिलिक एसिड का, इसके ऊपर अल्कोहल का जो ऑक्सीजन है जो कि इलेक्ट्रॉन रिच है उसने न्यूक्लियोफिलिक अटैक किया। ये कार्बन जो है वो एक इलेक्ट्रोफाइल है क्योंकि इसके ऊपर प्लस चार्ज है और ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट या इलेक्ट्रॉन न्यून स्पीशीज़ है। और अब देखिए कि इसके बाद जो यहाँ ऑक्सीजन ने कार्बन के साथ बॉन्ड बनाया तो इस ऑक्सीजन के पास आर, एच और एक कार्बन के साथ बॉन्ड हुए तो तीन बॉन्ड्स हो गए। और कार्बन के पास, इस सी प्लस वाले कार्बन के पास अब एक, दो, तीन, चार, चार बॉन्ड्स हो गए। तो कार्बन के ऊपर से प्लस चार्ज तो हट जाएगा, लेकिन ऑक्सीजन के ऊपर एक बॉन्ड एक्स्ट्रा बनाने की वजह से इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट या सी ऑक्सीजन प्लस हो गया। अब इस एंड में जो सेकंड स्टेप सेकंड के एंड में जो हमें एक कैटायनिक स्पीशीज़ मिली है वो थर्ड स्टेप में जाके आगे क्या करता है वो देखते हैं। देखिए proton transfer converting O H into a good leaving group. तो इंटरनल प्रोटॉन ट्रांसफ़र होता है, इंटरनल इसलिए क्योंकि इसी स्पीशीज़ के अंदर से एक हिस्से से प्रोटॉन निकलकर दूसरे हिस्से में गया। अभी देखिए जो ऑक्सीजन है वो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोनेगेटिव है और यहाँ पर वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से ये ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स उसने अपनी ओर खींच लिए, जिसकी वजह से जो हाइड्रोजन है वो H प्लस के रूप में फ्री हो गया और ये जो ऑक्सीजन हाइड्रोजन वाला बॉन्ड है वो टूट गया। अब H प्लस जो यहाँ से फ्री हुआ वो इस ऑक्सीजन पर आके जुड़ता है और ये OH2 प्लस में कन्वर्ट हो जाता है। ऑक्सीजन के ऊपर यहाँ पर तीन बॉन्ड्स हैं और इसलिए इसके ऊपर प्लस चार्ज आ गया। अब ये जो OH ग्रुप था वो एक अच्छा निष्कासित होने वाला या गुड लीविंग ग्रुप नहीं था, लेकिन OH2 प्लस में ये चेंज होते ही, परिवर्तित होते होते ही ये एक अच्छा लीविंग ग्रुप बन गया। अब इसका आगे क्या होता है देखें, स्टेप फोर में इससे हम स्टार्ट करते हैं जहाँ एक अच्छा लिविंग ग्रुप तैयार हो चुका है। और इसमें देखिए कि ये जो इसके इसमें स्टेप में फोर्थ स्टेप में elimination of water and formation of carbonium ion intermediate होता है। तो स्टेप फोर के आखिर में जो गुड लिविंग ग्रुप था वो वाटर के हिसाब से बनकर वो बाहर निकल आता है, क्योंकि कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन ने अपनी ओर लिए और, और कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड जो है वो टूट जाता है और ये good leaving group as H two O की तरह से वो निकल कर बाहर आ जाता है, जिसके नतीजन या फलस्वरूप आप कह सकते हैं कि कार्बन के ऊपर रह गए थ्री बॉन्ड्स और एक पॉजिटिव चार्ज, सो ये कार्बोनियम आयन इंटरमीडिएट बना स्टेप फोर के आखिर में। स्टेप फिफ्थ में क्या होता है आइए देखते हैं। स्टेप फिफ्थ में deprotonation and formation of ester product होता है। तो ये स्टेप फोर के आखिर में जो कार्बोनियम आयन इंटरमीडिएट बना उससे हमने स्टेप फाइव शुरू किया। ये देखिए ऑक्सीजन हाइड्रोजन बंध के इलेक्ट्रॉन बंध को हमने इस तरह से डैश के द्वारा इसलिए समझाया दिखाया है ताकि आगे का mechanism हम समझा सकें। ये ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में शिफ्ट हो गए तो सी डबल बॉन्ड ओ बन गया और कार्बन पर जो पॉजिटिव चार्ज था, क्योंकि इसके ऊपर तीन बॉन्ड्स थे, अब वो पॉजिटिव चार्ज हट जाता है और ये न्यूट्रल कन, में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन क्योंकि हाइड्रोजन विदाउट इलेक्ट्रॉन बाहर निकला प्रोटॉन के रूप में, तो वो H प्लस के रूप में चार्ज जो है वो यहाँ आ जाता है और इस स्टेप के आखिर में आप देखिए ये एस्टर प्रोडक्ट हमको मिल गया। जब एसिड का अल्कोहल के साथ एस्टरिफिकेशन शुरू शुरू में ऑब्ज़र्व किया गया तो इस बात का डाउट था कि ये जो एस्टर में जो ऑक्सीजन है वो एसिड से आया है कि अल्कोहल से आया है। कुछ लोग ये मानते थे कि ये एसिड से आया है और जो है अल्कोहल से सिर्फ आर ग्रुप गया है और ओ एच निकल के यहाँ से चला गया है। लेकिन ट्रेसर टेक्निक ट्रेसर टेक्निक यानी रेडियो एक्टिव ऑक्सीजन जब हमने अल्कोहल में लगाया और उसके साथ कार्बोक्सिलिक एसिड का रिएक्शन करवाया तो जो एस्टर हमें मिला उसमें ये देखा गया कि एस्टर के अंदर, मतलब ये रिएक्शन जो है एसिड कैटलाइज्ड हुई और एस्टर में जो है वो रेडियो एक्टिव ऑक्सीजन जो अल्कोहल में था वो एस्टर में भी पाया गया। उसका ये सीधा सीधा मतलब है कि अल्कोहल में एस्टरिफिकेशन के द्वारा ऑक्सीजन हाइड्रोजन के का जो बॉन्ड है उसका क्लीवेज, उसका बॉन्ड ब्रेकिंग होता है और हाइड्रोजन यहाँ से निकल कर जाता है, यानी यहाँ पर अल्कोहल एक वीक वीक एसिड के रूप में कार्य कर रहा है क्योंकि उसका प्रोटॉन निकल के जा रहा है। तो इस तरह से ये एविडेंस, ये प्रमाण है जो अब हमने इससे ऊपर mechanism पढ़ा, जहाँ पर कि हमने देखा कि ओ आर अल्कोहल के साथ, अल्कोहल के हिस्से का जो एल्कोक्सी ग्रुप है वो कार्बन से जुड़ा है और यही वजह है कि यहाँ पर हमने इसको रेड से दिखाया है और ये अल्कोहलिक ग्रुप ये रेड से है ताकि ये पता पड़े कि अंत में जो एस्टर बना है उसमें जो ओ आर ग्रुप है, ये देखिए ओ आर ग्रुप जो है वो अल्कोहल से आया है। मुझे उम्मीद है ये mechanism आपको समझ में आई होगी, आप इसका नोट्स बनाइए। आइए अब हम एस्टरिफिकेशन का एक और तरीका देखते हैं, एस्टरिफिकेशन विद एसिड एनहाइड्राइड और एसिड क्लोराइड और एसाइल क्लोराइड। इसके अलावा एस्टरिफिकेशन का एक और तरीका होता है जिसे कहते हैं ट्रांस एस्टरिफिकेशन, वो हम इसके बाद वाले वीडियो में पढ़ेंगे। तो देखते हैं ओवरऑल रिएक्शन एस्टरिफिकेशन का एसिड क्लोराइड के साथ या एसाइल क्लोराइड के साथ कैसे होता है। ये देखिए, ये आपके स्क्रीन पे है एसिड क्लोराइड, ये C H three C O C L, C H three C O O H की जगह यहाँ सी एल है और ये अल्कोहल के मॉलिक्यूल के साथ एस्टेरिफिकेशन हुआ है और यहाँ पर बबल से एच और सी एल शॉर्टकट दिखाने के लिए, जल्दी याद करने के लिए इस तरह से रिएक्शन को आप याद कर सकते हैं और ये एस्टर बना। इसी प्रकार से हम एसिड एनहाइड्राइड भी ले सकते हैं जो स्क्रीन पे हमने लिया है, that is acetic acid anhydride, acetic anhydride है ये, एसिटिक एसिड का एनहाइड्राइड है ये और इसमें से एच और C H three C O O ये बबल के अंदर डाला तो एसिटिक एसिड निकल के आ गया और एस्टर इस तरह से बनता है। अब इसका mechanism देखते हैं। Mechanism step one, step one में nucleophilic attack of alcoholic oxygen on carbonyl carbon. ये जो अल्कोहलिक ऑक्सीजन है वो अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा इस कार्बोनाइल कार्बन पर आक्रमण करता है। अब आप ये कह सकते हैं कि यहाँ जिसे हमने जस्ट पहले पढ़ा है उसकी तरह यहाँ पर पहले प्रोटोनेशन वगैरह क्यों नहीं हुआ, क्योंकि देखिए ये जो कार्बन है ये पहले से ही कैटायनिक है या इसलिए है क्योंकि एक तरफ उसके पास सी डबल बॉन्ड ओ है, ऑक्सीजन अपनी ओर इलेक्ट्रॉन्स खींचता है, पाई इलेक्ट्रॉन्स कार्बोनाइल ग्रुप के पाई इलेक्ट्रॉन्स, और दूसरी तरफ सी एल है जो कि इलेक्ट्रोनेगेटिव है और इस कार्बन क्लोरो ग्रुप के जो इलेक्ट्रॉन्स है अपनी ओर खींचता है। तो ये जो कार्बन है वो कार्बोक्सिलिक एसिड की तुलना में ज़्यादा जो है वो इलेक्ट्रोफिलिक है, इसलिए आसानी से जो ऑक्सीजन है इसके ऊपर न्यूक्लियोफिलिक अटैक कर सकता है और इस प्रकार का एक मध्यवर्ती बना। देखिए ये C H three C O C L वाला हिस्सा है जो नीचे लिखा हुआ है और ऊपर वाला हिस्सा अल्कोहलिक है, ये ऑक्सीजन अल्कोहल से आया है। अल्कोहलिक ऑक्सीजन के ऊपर प्लस चार्ज है क्योंकि उसके ऊपर तीन बॉन्ड्स हैं, और जो कार्बोनाइल ऑक्सीजन है उसके ऊपर माइनस चार्ज है क्योंकि उसने बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स, पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स अपनी ओर ले लिए। स्टेप टू में इसी से हम शुरू करते हैं जो इस तरह से एक डाइपोलर हमें स्पीशीज़ मिला है प्लस और माइनस चार्ज वाला। स्टेप टू में elimination of halide ion and formation of protonated ester हुआ। तो form elimination of halide ion है ये, क्योंकि हेलोजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है इसलिए कार्बन हेलोजन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स उसने अपने अप, अप, अपने ऊपर लिए और ओ माइनस का जो इलेक्ट्रॉन ये चार्ज है वो कार्बन ऑक्सीजन के बीच में पुश हुआ और क्योंकि ये इधर डीलोकलाइज हुआ तो इसने मदद की कि कार्बन सी एल बॉन्ड टूटे और सी एल माइनस जो है अपने इलेक्ट्रॉन्स लेके सी एल माइनस के रूप में क्लोरो निकल के जा सके। इसके साथ ही कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में सी डबल बॉन्ड ओ बन चुका है और ये ऑक्सीजन के ऊपर प्लस चार्ज है और ये एक जो है यहाँ से एस्टर आगे बन सकता है। एस्टर में और इसमें सिर्फ आप देखें एक प्रोटॉन का अंतर है। अगर ये प्रोटॉन नहीं होता तो R O C double bond O और सी एच थ्री इस तरह से जो है एक एस्टर मॉलिक्यूल बनता। तो जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें deprotonation and formation of ester है। ये देखिए जो स्टेप टू के आखिर में जो हमें कैटायनिक इंटरमीडिएट मिला है उसका उससे हमने शुरू किया है। ये ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से अपनी ओर खींच लेगा और ये बॉन्ड टूट जाएगा और hydrogen without electron H plus के रूप में या प्रोटॉन के रूप में यहाँ से निष्कासित हो जाएगा, जिसकी वजह से देखिए बाकी मॉलिक्यूल में कोई चेंज नहीं आया है। C H three C O, C H three C O O R, C H three C O O R, तो वो ये इस तरह से एस्टर मॉलिक्यूल अपने को मिल गया। जो ये एस्टरीफिकेशन जो है वो केवल प्राइमरी और सेकेंडरी अल्कोहल ही दिखाते हैं।
टर्शरी अल्कोहल या तो डिहाइड्रेट हो जाते हैं यानी एल्कीन बनाते हैं और या, या फिर वो टर्शरी एल्काइल क्लोराइड बनाते हैं। देखिए ये टर्शरी अल्कोहल है, कार्बन के ऊपर तीन एल्काइल ग्रुप्स या यहाँ पर तीन मिथाइल ग्रुप जुड़े हुए हैं और ये ऑक्सीजन है, ये टर्शरी अल्कोहल है। उसका रिएक्शन करवाया है एसाइल क्लोराइड या एसिड क्लोराइड के साथ। तो एक तो या तो जैसे कि बताया है एल्काइल क्लोराइड बन गया यानी OH की जगह Cl लग गया और ये देखिए यहाँ पर OH की जगह यहाँ Cl लगा तो एल्काइल क्लोराइड बना और एसिटिक एसिड इसके साथ बन गया, यानी ये जो न्यूक्लियोफाइल है वो यहाँ एक्सचेंज हो गया है। दूसरा तरीका ये है कि यहाँ से OH निकला, एक कार्बन से OH निकला और C के साथ तीन सी एच थ्री ग्रुप हैं और किसी एक सी एच थ्री से एक हाइड्रोजन और चला गया तो वाटर मॉलिक्यूल टोटल गया, मतलब इस कार्बन से OH ग्रुप और किसी इस कार इस कार्बन पे पहले OH लगा हुआ था उसके साथ तीन सी एच थ्री ग्रुप्स थे, तो किसी एक सी एच थ्री से एक हाइड्रोजन गया, यहाँ से एक OH गया, यहाँ से एक हाइड्रोजन गया, तो डबल बॉन्ड बन गया। तो इस तरह से एल्कीन बन सकता है। यदि इस, इस टर्शरी अल्कोहल का एसिड क्लोराइड के साथ किसी बेस जैसे एन एन डाइमिथाइल एनिलीन के साथ अगर हमने रिएक्शन करवाया तो ऐसी स्थिति में जो है N N dimethyl aniline H C L लेकर निकल आता है और इस तरह से इसमें एस्टर बन सकता है जिसकी यील्ड है सिक्सटी थ्री से लेकर सिक्सटी एट परसेंट तक। तो इस तरह से बेस के प्रेजेंस में <clears throat> एस्टेरिफिकेशन इस तरह हो सकता है। देखिए similarly primary and secondary alcohols get acylated by acetic anhydride. तो एसिटिक एनहाइड्राइड के द्वारा भी प्राइमरी और सेकेंडरी अल्कोहल को एस्टर में कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ जो हमने रिएक्शन दिखाया था वो एसाइल क्लोराइड या एसिड क्लोराइड के साथ सारी हमने रिएक्शन दिखाई थी, तो एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ भी सेम रिएक्शन हो सकती है, होती है। और tertiary alcohols get acylated also in the presence of paratoluene sulphonic acid catalyst. तो पैराटोलुइन सल्फोनिक एसिड कैटलिस्ट की उपस्थिति में टर्शरी अल्कोहल को एस्टर के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। तो इस तरह से जैसे हमने अभी देखा कि एसिड क्लोराइड के साथ रिएक्शन हुआ है, उसी तरह से एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ भी आप ये रिएक्शन mechanism लिख सकते हैं। बस सी एल जहाँ जहाँ लिखा हुआ है वहाँ पर सी ओ सी एच थ्री आप जोड़ते चले जाएंगे, तो ये वाला रिएक्शन जो है वो सेम टू सेम लिखा जा सकता है। जैसे एसाइल क्लोराइड था तो यहाँ पर O O C O C H three लगेगा टोटल एसिटिक एनहाइड्राइड का मॉलिक्यूल जब हम लिखेंगे, और ये mechanism वापस कंप्लीट रिपीट हो सकती है। लेकिन वो ख़ास मौक़ों पर ही ऐसे mechanism पूछा जाता है। आप अपने उसके लिए, एक्सपर्टीज़ के लिए, एक्सपर्ट बनने के लिए आप इसको उस तरह से घर में लिखकर या रफ कॉपी में लिखकर इसको ट्राई कर सकते हैं। उम्मीद है आज के रिएक्शन mechanism आपको समझ में आए होंगे। और इनके नोट्स बनाइए, कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कांटेक्ट कीजिए। reactions के बारे में, केमिस्ट्री के बारे में प्रॉब्लम हो तो आप मुझे व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं। Thank you for being with me.